आज मैं शेयर करूंगी बहुत ही सिंपल बेसिक सी फ़िश फ्राई की रेसिपी, लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही मज़ेदार आता है, एकदम चटपटी बनकर तैयार होती है। आप इसको बैचलर रेसिपी भी कह सकते हैं क्योंकि कोई तामझाम ही नहीं है इसको बनाने में, फटाफट क्विकली बनकर तैयार हो जाती है। इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, सिंपल, ईजी, क्विक और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है।
Hello friends, welcome to my channel TANU'S PANCH PHORON। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज की इस रेसिपी को शुरू करते हैं।
चटपटी फ़िश फ्राई बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 240 ग्राम फ़िश। मैंने यहाँ पे Salmon fish का यूज़ किया है, फिलेट पीस है ये और इसमें कांटे बिल्कुल नहीं होते हैं। आप कोई सी भी मछली ले सकते हैं। अच्छी तरीके से मैंने धोकर इसको साफ़ कर लिया है। सबसे पहले इसके लिए हम मसाला तैयार करेंगे। तो मैं ले रही हूँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच kashmiri लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच amchur, एक चौथाई छोटा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, एक छोटा चम्मच besan, आधा छोटा चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट, आधा छोटा चम्मच घिसा हुआ लहसुन और एक छोटा चम्मच दही, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब हम मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें पानी डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च का पेस्ट और हमने इसमें दही का इस्तेमाल किया है जो कि ऑलरेडी गीला होता है, तो मसाले ऑलरेडी अपने आप पेस्ट फॉर्म में बन जाएंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा सूखे लग रहे हो तो थोड़ा सा कुछ बूंदे पानी के आप मिला सकते हैं। तो ये देखिए मसाला तैयार है। अब हम मछली के पीसेस को अच्छी तरीके से मसालों में कोट कर लेंगे। मसाले बहुत ज़्यादा पानी पानी वाला ना बनाए, यानी कि वाटरी नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा थिक पेस्ट जैसा होना चाहिए, तभी ये आसानी से और अच्छी तरीके से इसके ऊपर कोट हो पाएगा। और अगर बहुत ज़्यादा सूखे लग रहे हैं मसाले, बिल्कुल भी अच्छे से कोट नहीं हो पा रहे, तो उस केस में थोड़ा सा पानी आप डाल सकते हैं। अभी आप सोच रहे होंगे कि ये क्या बोल रही है तनु कि गीला नहीं बनाना है, सूखा नहीं बनाना है। एक्चुअली मसाला पेस्ट बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए ताकि अच्छी तरीके से ये कोट हो जाए। तो अपने हिसाब से आप उसको एडजस्ट कर लें। तो ये देखिए मसाले अच्छी तरीके से मैंने दोनों साइड में मैरिनेट कर लिया। अब 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देते हैं, उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। गैस पर मैंने रख दिया है पैन, तो मैं यहाँ पे ग्रिल पैन का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप नॉर्मल सिंपल तवे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तेल डालकर हम इसको फैला लेंगे और इसको गर्म कर लेंगे। तेल गर्म होते ही हम इसमें मछली के पीसेस को डाल देंगे। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम पर रखा है और मीडियम फ्लेम पर 2-3 मिनट के लिए हम इसको फ्राई करेंगे और उसके बाद लो फ्लेम पर हम इसे 2 मिनट तक फ्राई करेंगे। टोटल 5 मिनट मैंने फ्राई कर लिया है। अब हम इसको पलट देंगे और वापस से 2-3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर और फिर हम 2 मिनट के लिए लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो लगभग 8 से 10 मिनट के अंदर ही फ़िश फ्राई बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए मछलियाँ फ्राई हो गई है। अब हम इसको निकाल लेंगे। इस तरीके से अगर आप फ्राई करेंगे तो ये जो मसाले आप देख सकते हैं, मसाले बिल्कुल भी तेल पर बिखरे नहीं है, निकले नहीं है, सारा का सारा मसाला मछली के पीस पर ही है। तो चलिए इसको हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं।
तो ये देखिए हमारी फ़िश फ्राई बिल्कुल तैयार, बहुत ही ज़्यादा चटपटी क्विक बनकर तैयार होती है और इसको मैं सर्व कर रही हूँ हरी चटनी के साथ। हरी चटनी की रेसिपी आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, चटनी playlist में काफ़ी सारी चटनियों की रेसिपी मैंने शेयर की है। इसको मैंने थोड़े से Salad के साथ भी सर्व किया है। तो है ना बहुत ही सिंपल क्विक बनने वाली रेसिपी। आप इसको स्टार्टर में भी सर्व कर सकते हैं, चाहे तो आप इसको दाल राइस के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और एकदम आसान सिंपल बेसिक सी रेसिपी है। चलिए मैं इसको कट करके इसके अंदर का टेक्सचर भी दिखाती हूँ। इस तरीके से आप मछलियों को फ्राई करेंगे ना तो अंदर से भी मछलियाँ बहुत ही जूसी बनती है। ये देखिए, इसको आप चटनी के साथ खाएं गर्मा गर्म, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी डिलीशियस लगती है। तो I hope कि आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो। तो रेसिपी पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप मुझे इंस्टाग्राम पर और मेरे फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.